आज के इस वीडियो में हम अनुवांशिकी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली का अध्ययन करेंगे, जैसे जीन, इकाई लक्षण, एलील, समयुग्मजी, विषमयुग्मजी, संकरण, संकर, जीनोटाइप और फेनोटाइप आदि का अर्थ जानने का प्रयास करेंगे। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहला है आपका जीन। जीन किसे कहते हैं? जो जीन है वह अनुवांशिकता की कार्यात्मक इकाई है, यानी कि जो अनुवांशिकता है उसकी कार्यात्मक इकाई को ही क्या कहते हैं? जीन कहते हैं। देखिए, पहले अनुवांशिकता को समझिए। अनुवांशिकता किसे कहते हैं? देखिए, कोई भी जो जीव है वह अपने माता-पिता से कुछ लक्षणों को ग्रहण करता है, कुछ ना कुछ लक्षण तो जरूर लेगा, और ये जो लक्षण है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते हैं, इसे ही क्या कहते हैं? अनुवांशिकता कहते हैं। ठीक है, तो जो जीन है वो अनुवांशिकता की कार्यात्मक इकाई है। इस शब्द का प्रतिपादन किसने किया है? जॉनसन ने किया। ठीक है, याद रखिएगा आप। अब दूसरा देखते हैं इकाई लक्षण। देखिए, किसी भी जीव के लक्षण को दो रूप में व्यक्त करते हैं। कितने रूप में? दो रूप में। कोई भी जीव है उसके लक्षण को हम दो रूप में व्यक्त करते हैं, तो इसे ही क्या कहते हैं? इकाई लक्षण कहते हैं। मान के चलिए कि इसको उदाहरण के द्वारा अच्छे समझिए कि पौधे की जो लंबाई है वो क्या है? एक लक्षण है, और लंबाई में भी दो रूप हैं। लंबाई के भी दो रूप है, एक तो लंबा और दूसरा बोना। ठीक है, समझ में आ रहा है इकाई लक्षण? तो किसी भी जीव के लक्षण को दो रूप में व्यक्त करते हैं, उसे ही क्या कहते हैं? इकाई लक्षण कहते हैं। जैसे पौधे की लंबाई क्या है? एक इकाई लक्षण है, पर हम इसको दो रूप में व्यक्त करते हैं, एक तो लंबा और दूसरा है बोना। अब देखते हैं युग्म विकल्पी, इसका दूसरा नाम है एलील। देखिए, किसी लक्षण के कारकों के दो रूप होते हैं। कोई भी लक्षण है उसके जो कारक है उसके कितने रूप है? दो लक्षण है। जैसे पौधे की लंबाई के दो रूप होते हैं, लंबा और बोना।
ठीक है, किसी लक्षण के कारकों के दो रूप होते हैं जिसे ही क्या कहते हैं, एलील कहते हैं। जैसे कि पौधे की जो लंबाई है उसके दो रूप होते हैं, लंबा और बौना। अब लंबे पौधे के लिए टी एलील होता है, वो भी कैपिटल, और बौने पौधे के लिए स्मॉल टी होता है। तो ये जो हम टी टी का यूज़ करेंगे लंबे पौधे के लिए, यही क्या कहलाएगा आपका, एलील कहलाएगा। ठीक है, तो एलील की परिभाषा किस प्रकार दीजिएगा कि किसी लक्षण के कारकों के दो रूप होते हैं जिसे एलील कहते हैं। जैसे उदाहरण के लिए पौधे की लंबाई के दो रूप होंगे, लंबा और बौना, और लंबे पौधे के लिए हम कौन से एलील का उपयोग करेंगे, कैपिटल टी का, और बौने पौधे के लिए हम स्मॉल टी का। अब देखिए ये युग्म विकल्पी है, वो दो तरीके का रहेगा, एक समयुग्मजी और विषम युग्मजी। देखिए समयुग्मजी नाम में ही लग रहा है, सम यानी कि समान, ऐसी अवस्था जिसमें कारकों के दोनों एलील समान होते हैं, ऐसी अवस्था जिसमें कारकों के दोनों एलील कैसे रहेंगे, समान, उसे कहेंगे अपन समयुग्मजी, यानी कि कैपिटल टी टी और स्मॉल टी टी। तो ऐसी अवस्था जिसमें कारकों के दोनों एलील कैसे रहेंगे, समान रहेंगे, उसे हम कहेंगे समयुग्मजी। और यदि ऐसी अवस्था जिसमें कारकों के दोनों एलील समान नहीं रहेंगे उसे हम कहेंगे विषम युग्मजी। तो अब युग्मजी, तो ये आप विषम युग्मजी देखिए कि ऐसी अवस्था जिसमें कारकों के दोनों एलील समान नहीं होंगे विषम युग्मजी कहलाते हैं। जैसे लंबे के लिए कैपिटल टी और स्मॉल के लिए, बोने पौधे के लिए स्मॉल टी। अब आएगा संकरण। देखिए संकरण का दूसरा नाम है क्रॉस। किसी जाति के भिन्न भिन्न गुणों वाले नर एवं मादा के लैंगिक रूप से मिलने की प्रक्रिया को हम संकरण कहते हैं। संकरण किसे कहेंगे कि जो भी भिन्न भिन्न गुणों वाले नर और मादा के लैंगिक रूप से मिलने की प्रक्रिया रहेगी उसे ही हम क्रॉस या संकरण कहेंगे। और अब लास्ट में है संकर। संकर किसे कहेंगे कि जब दो भिन्न भिन्न गुणों वाले नर एवं मादा के संकरण, जब दो भिन्न भिन्न गुणों वाले नर और मादा का संकरण होगा और उससे जो उत्पन्न संतति होगी वो क्या कहलाएगी, संकर कहलाती है, या इसे संकर कहते हैं। अब देखते हैं जीन प्रारूप, इसका दूसरा नाम है जीनोटाइप।
वहाँ प्रारूप जो जीव के जीन संगठन को व्यक्त करता है जीन प्रारूप कहलाता है, जैसे कैपिटल टी टी और स्मॉल टी टी। ये क्या कहलाएगा आपका? आ, जीन प्रारूप, जो जीन जीव के जीन संगठन को व्यक्त करेगा कि जीन का जो संगठन है वो कैसा है, लंबा लंबा और बोना बोना, ठीक है। और अब आएगा Phenotype, यानी कि लक्षण प्रारूप। वहाँ प्रारूप जो जीव के रंग, आकार, आकृति को व्यक्त करता है। जो जीन के जीव संगठन को व्यक्त करेगा वो तो जीनोटाइप, पर लेकिन जो रंग और आकार और आकृति को व्यक्त करेगा वहाँ कहलाएगा आपका लक्षण प्रारूप या Phenotype. उदाहरण जैसे पौधे का लंबा और बोना दिखाई देना। इस तरह ये हमने कुछ अनुवांशिकी के महत्वपूर्ण शब्दावली का को जानने का प्रयास किया। अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लीजिए, दूसरा स्क्रीनशॉट आप यहाँ से लीजिए, तीसरा स्क्रीनशॉट यहाँ से लीजिए, इसके बाद में और अब ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, इसके बाद में यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद में ये संकरण या संकर यहाँ से ले लीजिए और स्क्रीनशॉट, और लास्ट में और अब ये, ठीक है। अगले पार्ट में हम इसके आगे का अध्ययन करेंगे। जब तक आप इन्हें नोट कॉपी में लिखकर अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा।